आप सभी का स्वागत है और सुबह का टाइम है हमारे तरब से आप सबको गुड मोर्निंग और आई होब मैं उम्मीद करूंगा कि आप लोग जांगे ताहों सर्ष्ट मस्त बेस्ट होंगे हम भी अदम ठीक ठाक हैं और फ्रेंड आज मेरो को जाना है एक्जाम देने और आज मतलब एक्जाम देने के लिए आज मेरो को घर से निकलना है ठीक है तो आप लोग को आज हमारे वीडियो के तुरूप पता चलेगा कि हम कप और कई से निकल रहे हैं ठीक है तो आप लोग हमारे वीडियो को लाइश्टक देखिए फुल वस कीजिए अजार अभी वेरा वी प्रेत में छोड़ दिये हैं सुखने के लिए और उसके बाद यह बोजह बनाएगा और फ्रेंदेखे इधर की साइड है गेहूं सब केहूं पक गया है और इसके बाद यह मसीन से चाहे हांत से और हांशिया के साहरे इसको सब काट लेंगे और काट कर और इसको मसीन के लावा लेगे तो गौहूं फोज निकल जाएगा ठीक है तो आप सब देख सकते हैं कि सारा गौहूं मतलब खेत का पक गया है और जल्दी जल्दी इसको सब काट लेंगे बीन लेंगे और यही है गाउन दियात का खेती ठीक है तो फ्रेंड आप सब देख सकते हैं कि यह है आम का फेंड और देखिए यह फल आ गया है यह आम का फेंड में हाना देखिए आप सब को मैं दिखा रहा हूं हाना देखिए यह रहा आम हाना एक यह रहा और बहुत सारा आम फड़ा है आप यह चोटा सा फेंड है देखिए इतना ही चोटा है बहुत सारा इसमें आम पका हुआ है फ़रा हुआ है और देखिए ही और सारा आम है आख देखिये अ को करेंड यहां पर हमारी परसिंजर आ गई है और हम बहुत इंतीजार करने के बादियां पर सिटेशन पर सिंजर आई है यह और इसी परसिंजर से हम जाएंगे इंजान के लिए जहां मेरों को जाना है ठीक है तो आप लोग हमरे वीडियो को मतलब देखते रहिए और ठीक है तो फ्रेंड इतना धूपता इतना धूपता कि मत पुशे कितना धूप है ठीक है बहुत गर्मी हो रहा था ठीक है और है रहा जादा बहुत है बहुत ज्यादा भीरर नहीं था ठीक है और भेंड हम देखिये यहां आपर पर उम एगाए गये हैं अउछे commute भी श्रोच प्रेन T इसलिए मैंने ना पानी नहीं भारा और वह तेज प्यास लगी है ठीक है तो हम चलते हैं इस्टेशन पर रुखते हैं फिर उसके बाद पानी पिऊंगा फिर उसके बाद भी निकल जाओंगा ठीक है तो और देखे मेरे को कितना टाइम लगेगा कब तक मैं पहुंचता हूं ठीक है और पहुंचने के बाद और मेरे को तबियत भी खराब होगा क्योंकि इतना गर्मी है मेरे को साड़ दर्द भी हो रहा है ठीक है तो मैं मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए झाल गर्मी है